अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my youtube channel. मैं हूं नाज़ और आप देख रहे हैं आपका अपना channel unique design by naaz. Friends से आज की जो वीडियो होने वाली है वो आप सभी की रिक्वेस्ट पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर दो मीटर फैब्रिक ले लिया है, कॉटन फैब्रिक है। आप किसी भी फैब्रिक का यूज़ कर सकते हो पैंट प्लाजो बनाने में। अगर आप रेयॉन फैब्रिक लेते हो तो सबसे बेस्ट रहता है पैंट प्लाजो बनाने में, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल भी रहता है। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर ओपन कर लेना है कपड़े को और इस तरीके से मैं आपको फोल्ड कर कर बताऊँगी काफ़ी अलग तरीके से। हमें दो हिस्से अलग अलग कटिंग करने होते हैं फ्रंट एंड बैक, बट हम एक ही साथ दोनों निशान लगा सकते हैं फ्रंट एंड बैक के लिए। तो सबसे पहले तो आपको कपड़े को इस तरीके से ओपन कर लेना है एंड ऐसे हमें फोल्ड करना है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो जो बंद वाली साइड है मेरी तरफ रहने वाली है और जो खुली वाली साइड है वो आपकी तरफ रहने वाली है, यानी कि जो कन्नी वाली साइड है वो खुली इस तरीके से रहने वाली है, ठीक है। कन्नी कन्नी वाली साइड मिलनी चाहिए, ठीक है। अब जैसे कि इसकी लेंथ मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ जो पैंट की लंबाई है वो चालीस इंच है और हिप हमारी चवालीस इंच है एंड कमर भी हमारी चवालीस इंच है। तो इसी के अकॉर्डिंग हम इसकी कटिंग करने वाली हैं। तो काजल शर्मा ये आपकी रिक्वेस्ट पर वीडियो है तो देखना ज़रूर। तो काजल शर्मा और काफ़ी सारे लोग मुझसे काफ़ी बार पूछ चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और बताती हूँ मैं आज का सारा मेज़रमेंट। तो सबसे पहले तो कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर कर आपको रख लेना है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने फंटी ले लेनी है तो इससे मैं एक यहाँ पर लाइन ड्रॉ करूँगी। तो यहाँ पर मैं फ्रंट एंड बैक साथ ही साथ कटिंग कर रही हूँ। तो ये मैंने जो लाइन ड्रॉ की है दो इंच की, तो मान लीजिए ये हमारा बैक साइड है, यानी कि इसको मैं इस तरीके से फोल्ड कर कर रख देती हूँ। इससे अभी हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये कपड़ा है ही नहीं, आप इस तरीके से मान करके चलिए, ठीक है। तो ये हमने फोल्ड कर कर रख दिया है। अब आपको दोबारा से जो है दो इंच का यहाँ पर निशान लगाना है। तो इलास्टिक के लिए जो हम मार्जिन छोड़ते हैं ना, तो वो ये निशान लगाना है आपको। जो मैंने अभी निशान लगाया है उस पर ध्यान ना दें आप, ठीक है। वो फोल्ड कर कर आपको इसी तरीके से रख देना है। उसके बाद ही आपको ये दो इंच का निशान लगाना है, जैसे कि मैंने लगाया है। अब जैसे कि आपने पूछा है कि कमर हमारी जो है चालीस इंच है, तो उसके हिसाब से कितना लेना चाहिए। तो जैसे कि मैं आपको बता दूं, चालीस हो या चवालीस हो चाहे बयालीस हो, जितनी भी हो, आप इस तरीके से इंची टेप से ऐसे आधा कर लीजिए। तो चालीस इंच पर हम इंची टेप को इस तरीके से फोल्ड कर कर ऐसे रख लेंगे, ठीक है। इस तरीके से चालीस का जब हम हाफ करेंगे तो आता है बीस इंच और बीस का हाफ करेंगे तो हमारा आता है दस इंच, ठीक है। अब दस इंच आता है तो इसमें एक इंच मैं एक्स्ट्रा ले लूँगी, ठीक है, जो हमारी सिलाई में जाएगा कपड़ा। तो यानी कि मैं यहाँ पर साढ़े ग्यारह इंच में रख रही हूँ, ठीक है। टाइट ना हो जाए, बिल्कुल फिक्स रहना चाहिए। तो इस तरीके से आप, और अगर आप बहुत ज़्यादा लूज़ पहनना चाहते हो तब आप बारह इंच भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पर साढ़े ग्यारह लिया है क्योंकि हमारे सिलाई में भी जाएगा, ठीक है। अब हम हिप लेंगे यहाँ पर, तो हिप मैं यहाँ पर रख रही हूँ तेरह इंचज़, क्योंकि आप तेरह इंच ही लें, बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। आपकी जो लेंथ है चालीस इंच है, ठीक है, तो उसके हिसाब से जो है यहाँ पर तेरह इंच बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। अब तेरह इंच लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से रान देख लेनी है। तो रान कितनी है, तो जैसे कि मैं यहाँ पर रख रही हूँ साढ़े तेरह इंचेस, ठीक है, साढ़े तेरह इंच पर मैं इस तरीके से रान रख रही हूँ। तो आपको इस तरीके से रान लेने के बाद क्या करना है, ये हिप की जो गोलाई है इस तरीके से बस यहीं तक हमें देनी होती है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर हमने साढ़े तेरह रख लिया और उसके बाद यहाँ पर जो है इस तरीके से गोलाई दे देनी है, ठीक है। जितनी रान होती है उसी के अकॉर्डिंग हम ये गोलाई देते हैं, बिल्कुल कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से आप कटिंग कीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छा बनेगा आपका ट्राउज़र, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जितनी भी लेंथ है वो ले लेनी है। जैसे कि यहाँ पर चालीस है तो चालीस ले लेनी है। अब जो आपके पास स्केल या फिर फंटी जो भी है उससे इस तरीके से लाइन को सीधी कर लें। अब आपको क्या करना है, ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन यहाँ पर बचता है ये हमारे फोल्डिंग में चला जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आपको क्या करना है, जैसे कि यहाँ से मोरी लेनी है आपको, तो जैसे मैं यहाँ पर सिक्स इंच रख रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, सिक्स बिल्कुल परफेक्ट रहेगी, ठीक है। तो सिक्स इंच मैंने यहाँ पर ले लिया है। एंड उसके बाद क्या करना है, अब हिप को आपको जो है मोरी से मिला देना है, ठीक है। यहाँ से हल्का सा आपको क्रॉस कर देना है, क्योंकि यहाँ पर हम फोल्ड करते हैं तो आसानी से यहाँ पर फोल्ड हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से अब देखिए यहाँ सेफ फंटी मैंने ले ली है, तो इस तरीके से हिप से और मोरी को इस तरीके से मिलाना है, बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर शेप बनकर आ जाता है हमारी पैंट प्लाजो का, ठीक है। बिल्कुल एकदम मस्त ट्राउज़र बनेगा, आप इस तरीके से ट्राई ज़रूर से कीजिएगा, ठीक है। तो ऐसे हमने ले लिया है। अब आपको क्या करना है, ये बंद वाली साइड है, ठीक है, तो बंद वाली साइड से ही मैंने सारे निशान लगाए हैं, तो ये अभी फ्रंट पार्ट हो गया है, ठीक है। अब हमें दूसरा जो है बैक पार्ट भी कटिंग करना होता है, तो अलग से हम बैक पार्ट कटिंग करते हैं, पहले फ्रंट कटिंग कर कर रख लेते हैं, उसके ऊपर हम फ्रंट रखते हैं, उसके बाद हम बैक का निशान लगाते हैं। बट मैं इसी में बैक का निशान लगाने वाली हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, ये बंद वाला हिस्सा है तो बंद वाले हिस्से से ही सारे निशान लगाने हैं। ये जो खुली वाली साइड है वो कन्नी वाली साइड है, जहाँ पर ये फंटी रखी है तो ये खुली साइड है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से अब इस कपड़े को देखिए जो मैंने फोल्ड कर कर रखा था, अब इसको इस तरीके से ओपन कर लेना है, यानी कि खोल करके रख देना है, ठीक है। तो इतना तो ये हमारा फ्रंट हिस्सा है और ये जो मार्जिन हमने छोड़ा है ये बैक के लिए होगा, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, यहाँ से यहाँ तक देखिए, यहाँ से हम लेंगे थ्री इंच, ठीक है। एक्स्ट्रा लेते हैं हम बैक पार्ट में, क्योंकि फ्रंट पार्ट हमारा बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग के हिसाब से ही होता है, बट लूजिंग हम देते हैं बैक पार्ट में। तो मैं यहाँ पर साढ़े तीन इंच की लूजिंग दे रही हूँ बैक पार्ट में। तो साढ़े तीन इंच आप इस तरीके से निशान लगाइएगा हिप तक, ठीक है।
इस तरीके से निशान लगाने के बाद आपको यहाँ से देखिए इस तरीके से लाना है और बिल्कुल यहाँ से देखिए ऐसे आपको इस हिसाब से लाना है, ठीक है। अब यहाँ से जो गोलाई हमने देनी है इस तरीके से देनी है, यानी कि साढ़े तीन हमने यहाँ पर निशान लगाया तो इस तरीके से क्रॉच एरिया का निशान लग जाता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से आपको ले लेना है दो दो इंच, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दो इंच की लूजिंग दे रही हूँ। पौचे पर आकर हम दो दो इंच की लूजिंग देंगे इस तरीके से, और हिप तक मैं दे रही हूँ साढ़े तीन की लूजिंग, ठीक है। क्योंकि जो फ्रंट है बिल्कुल हमने फिटिंग में कटिंग किया है, उसमें कोई भी हमने लूजिंग नहीं दी थी। अब इस तरीके से सारे निशान आपको अच्छे से मिला देने हैं। तो ये हमारा बैक पार्ट है, तो साथ ही साथ बैक एंड फ्रंट कटिंग हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए अभी हमने ये निशान लगा लिए हैं। अब फ्रंट से आपको यहाँ पर देखना है, जो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी इंसान होते हैं तो उनके लिए जो है पैंट में जो बैक हिस्सा है हम उसको थोड़ा सा बड़ा कटिंग करते हैं, ये आपको पता है। बट कमर की साइड से भी हम थोड़ा सा उठा करके कटिंग करेंगे। जैसे कि मैं आपको बताऊं, अभी ये हमने मार्जिन छोड़ा है तो ये हमारा बैक के लिए होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आपको क्या करना है, यहाँ से भी आपको दो इंच उठा देना है बैक की साइड से, ठीक है। दो इंच का इस तरीके से निशान लगा दिया है। अब जो बंद वाली साइड है तो बंद वाली साइड बिल्कुल बराबर से होनी चाहिए और खुली वाली साइड की तरफ हम इस तरीके से उठा देंगे, यानी कि जिधर हमारा हिप का निशान लगा हुआ है क्रोच एरिया का, उस साइड हमें उठाना होता है और इधर से हमें बिल्कुल मिलाना होता है। तो इस तरीके से सेफ फंटी लीजिएगा और ऐसे हमें बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है, ठीक है। इस तरीके से सेफ फंटी से ही आप ये लाइन ड्रॉ कीजिएगा, काफ़ी अच्छी बनेगी। तो ऐसे ये कमर को हमें उठाना होता है बैक साइड का, ठीक है, ऐसे ही तो होता है। तो इसको अभी मैं कटिंग नहीं करूँगी क्योंकि ये हमें कटिंग नहीं करना है, क्योंकि इस हिसाब का कोई मतलब चालीस इंच की लंबाई किसी की है नहीं और इतनी फिटिंग है नहीं, ठीक है। तो उसके हिसाब से जो है मैं इसको कटिंग नहीं कर रही हूँ, केवल मैंने केवल आपको ये निशान लगाकर बताए हैं, आप इस तरीके से कटिंग कीजिएगा। अब कटिंग है, मैं आपको अखबार पर कट कर कटिंग कर कर दिखाऊंगी कि किस तरीके से आप कटिंग कर सकते हो, ठीक ठीक है। तो इसको मैं साइड से रख देती हूँ। आपको कटिंग किस तरीके से करना है, यहाँ से यहाँ तक कटिंग करना है, जो भी बाहर के निशान है वो आपको कटिंग करना है, ठीक है। ये कटिंग होने के बाद इस तरीके से आप एक ऐसे जो है बैक पल्ला आप निकाल लें, ठीक है। और उसके बाद दोबारा इस तरीके से रखें और ये वाले निशान पर आप कटिंग कर दीजिएगा। देखिए यहाँ से सीधी लाइन इस तरीके से कटिंग हो जाएगी, ठीक है। अब मुझे ले लेना है एक पेपर और उस पर मैं आपको दिखाऊंगी कटिंग कर कर। इसको मैं साइड से रख देती हूँ क्योंकि भाई मुझे इस हिसाब का प्लाजो नहीं बनाना है, किसी की भी इतनी लंबाई नहीं है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर ले लिया है पेपर और मैंने इस तरीके से तय की थी। मान लीजिए ये हमारा दो मीटर कपड़ा है, इस तरीके से फोल्ड कर लिया है मैंने और बाकी का मैं ये कट कर देती हूँ। काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, अभी कोई भी कंफ्यूजन है तो वो दूर हो जाएगी। तो इस तरीके से दो मीटर मैंने कपड़ा ले लिया है, ठीक है। ये हमारा दो मीटर था, इस तरीके से हमें तय करनी थी और उसके बाद इस तरीके से तय करनी है, ठीक है।
अब इस तरीके से फोल्ड करने के बाद आपको सारे निशान उसी तरीके से लगा लेने हैं पेपर पर। तो मान लीजिए ये हमने फ्रंट के लिए ये ऐसे निशान लगाया था हमने यहाँ से, ठीक है, ये हमने निशान लगाया था और एक हमने बैक के लिए इतनी दूरी पर लगाया था, यानी कि बैक पार्ट हमने बड़ा कर कर लिया था, ठीक है। तो सारे निशान हमने इस तरीके से लगाए थे और यहाँ से हमने कमर को इस तरीके से उठाया था। तो इस तरीके से आपने सारे निशान लगा कर रख लिए हैं। मैं के, मैं केवल इस पर आपको कटिंग कर कर बता रही हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आप कटिंग कर लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इजी है। तो पहले तो हम जो है बाहर वाले जितने भी निशान हैं उस पर हम कटिंग करेंगे, कमर को उठाकर ही हम कटिंग करेंगे। जैसे जैसे हमने निशान लगाए हैं उसी तरीके से कटिंग करना है। तो ये मैं सारे बाहर के निशान अच्छे से कटिंग कर रही हूँ, ठीक है। अब इस तरीके से मिलेगा आपको, तो यहाँ से एक पार्ट आप इस तरीके से निकालेंगे, यानी कि मैंने बैक पार्ट निकाल लिया, ठीक है। ऐसे आपको निकाल लेना है, इसको अगेन आपको इसी तरीके से फोल्ड कर कर रखना है। अब ये अंदर वाले निशान हैं जितने भी, वो आपको कटिंग कर लेने हैं। तो ये फ्रंट एंड बैक साथ ही साथ कटिंग हो जाते हैं। ये कमर यहाँ से सीधी कटिंग कीजिएगा, ठीक है, और उसके बाद इन्हीं निशानों पर आपको कटिंग कर लेना है, ठीक है। तो उसमें कोई भी कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। आपकी जितनी भी कमर हो तो उसका बस हाफ कर लीजिएगा और उसमें एक इंच कर लीजिएगा ऐड, ठीक है, जितना भी आता है, यानी कि चालीस है तो उसका चौथा हिस्सा ले लेना है, ठीक है। जितना भी आपका आता है उसका चौथा चौथा हिस्सा लेते जाएँ, उसमें एक इंच ऐड करते जाएँ, कोई भी इशू नहीं है। क्रॉच एरिया आप यानी कि चालीस लंबाई है, इकतालीस लंबाई है तो तेरह इंच का बिल्कुल क्रॉच एरिया ठीक रहेगा। और आप लंबाई के हिसाब से क्रॉच एरिया लेते हो बिल्कुल परफेक्ट आता है। जैसे कि छत्तीस आपकी लेंथ है तो आप बारह का भी ले सकते हो, छत्तीस से ऊपर ऊपर जितनी भी लेंथ है तो आप बारह ग्यारह इस हिसाब से कर सकते हो। तो सारे मेज़रमेंट मैंने आपको अच्छे से बता दी हैं। आप कैसा लगा वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, टेक केयर।